हेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है फ्रेंज आज हम सीखेंगे यह डिजाइन इस डिजाइन को आप लेडीस का डिजाइन में अपलाई कर सकते हैं और बेबी फ्रॉफ में भी आप इस डिजाइन को डाल सकते हैं इस तरह से बन गया फ्रेंज से दो रोका डि आई ये सीखते हैं डिजाइन की फ़र्ष्ट रो सुरू करते हैं ऐस्टा फंदा हमने सीधा बना लेना है अब इधर क्या करना हमने पांस फंदों में डिजाइन बनना है तो हमने पांस फंदों में इस तरह से धागा ले लेंगे दो दो बार धागा लपीट लेना है पांस फंदों में तीसरा फंदा ये चौथा फंदा और ये पांस पांस फंदा पांस फंदों में हमने धागा लपेट के लेना है, एक फंदा सीधा बना लेंगे, पांस फंदों में धागा लपेटना है, एक, दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा, ये चौंथा फंदा, और ये पांचवा फंदा, एक फंदा सीधा, पांस फंदों में दो बार हमने धागा घुमा के लेना है एक दूसरा फंदा ये तीसरा फंदा और ये चौर्था फंदा ये पांचवा फंदा एस्टा फंदा हमने सीधा बना लेना है फर्स्ट रो यहां पर हमारी कमप्लीट हो चुकी है सेकेंड रो रउंग साइट इस्टा फंदा थो हमने उल्टा बना लेना है अब इधर क्या करना है हमने पांस फंदे से इस तरह से हमने पहले इनको निकाल लेना है तीन, चार, एक पांचवा फंदा फिर हमने क्या करना है इन पांच फंदों को उल्टे हाथ की सलाए में इस तरह से ले लेना है और वापस इस पांच फंदों के हमने पांच फंदे बना लेना है इस तरह से अपनी और धागा लेंगे इधर हमारे तीन फंदे बन गए हैं एक बार और अपनी उड़ागा लेंगे यहां 5 फंदे के हमारे 5 फंदे बन गए हैं एक फंदा उल्टा पहले हमने इनको निकाल लेना इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच इनको निकालने के बाद उल्टे हाथ की सलाई में इनको इस तरह से ले लेंगे फिर हमने वापस पांस फंदे के पांस फंदे बना लेने हैं एक यहाँ पर तीन फंदे हो गए एक बार अपनी तरब और धागा लेंगे पांस फंदे के हमारे यहां पांस फंदे बन गए है एक फंदा उल्टा इस तरह से पहले हमने एक दो तीन तार फंदे खोल लेने हैं पांस फंदे फिर इनको वापस उल्टे हाथ की सलाई में इस तरह से रखेंगे फिर पांस फंदों के पांस फंदे बना लेने हैं दागा अ पांस फंदे के पांस फंदे बन गए है साइट वाला फंदा है इसको हमने उल्टा बना लेना है सेकंड रो यहाँ पर हमारी कम्प्लीट हो चुकी है और हमारा एक डिजाइन बन के तयार हो गया है आप हमने दूसर डिजाइन बनाना है दूस्तर टीजन बनाने के लिए इस फंदे को तो एस्ता फंदा सीधा ये बना लेंगे उसके बाद हमने यहाँ पर तीन फंदे सीधे बना लेने है एक, दो, ये तीसरा फंदा पहले बार में हमने एक फंदा बनाया फिर हमने पांस फंदों के वापस पांस फंदे बना ले है अब हमने एस्टा फंदा सीधा बना लेना है उसके बाद एक दो तीन फंदे बना लेना है इधर हम दो फंदे इधर से लेंगे यह के सेंटर वाला है और इधर से भी दो फंदे ले लेंगे अब इसमें हमने इन पां तेन चौथा फंदा और यह पांचवा फंदा क्महलिसे च vaccins vois सेधा और यह 5 हूं में इसेंटर वाला फंदा तो यह ए तका? अब दो यह इसको सिधा बना लेंगे और यह दो फंदे है यह सेंटर वाला फंदा है इधर से दो फंदे लेंगे और इन पांस फंदों में हमने धागा गुमा लेना है एक, दो, सेंटर वाला फंदा तीन और इधर से दो फंदे में धागा गुमा लेना है चार, और ये पांच अब इधर हमने तीन फंदा सीधा बना लेना एक, दो, तीन इस्ता फंदा है इसको भी हम सीधा बना लेंगे रॉंग साइड, सेकंड रो, तुसरे डिजैन की इन फंदों को तो हमने उल्टा बना लेना है और पहले इनको एक, दो, तीन, चार, पांच पांस फंदे पहले हमने खोल लेना है फिर उल्टे हाथ की सलाई में इन फंदों को ले लेना है और वापस पांस फंदे की पांस फंदा बना लेना इस तरह से दो फंदा, तीन फंदे हो गए, एक बार अपनी तरह और लेंगे ये पांस फंदे एक फंदा उल्टा एक, दो, तीन, चार, पांच उल्टे हाथ की सलाई में इन पांस फंदों को लेना है फिर वापस इनके पांस फंदों के पांस फंदे बना लेना है यहां तीन फंदे बन गए हैं एक बार अपनी तरव रखेंगे यहां पांस फंदे बन गए हैं बागी फंदा उल्टा बना लेंगे एक दो तीन एस्टा फंदा है इसको हमने उल्टा बना लेना है दो रूकर डीजन फ्रेंज से इस तरह से बन के आएगा आप इस टीजन को लेडीज कार्डिकन में अप्लाई कर सकते हैं और पेवी फ्रॉक में भी आप इस टीजन को डाल सकते हैं पूरा बन के इस तरह से दिखेगा थेंक यू फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ